नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 22, 23 और 24 नवंबर तुला राशि के महाराशि फल के बारे में। दोस्तों, आप सभी को बता दें कि अब आपके जीवन काल में बहुत ही बड़ा चमत्कार होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि अब आपके जीवन काल में सारे दुखों का अंत होने वाले हैं। अब आप सभी के जीवन काल में खुशियों की बारिश होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि पिछले कई समयों से आपके जीवन काल में लगातार दुख, समस्याएं और परेशानी ही चल रही थी। कभी भी उम्मीद की नई किरण आप सभी के जीवन काल पर नहीं जगी और दोस्तों आप अपने जीवन काल में बहुत ही ज़्यादा परेशान हो गए। लेकिन दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि आप यह बात तो जानते हैं कि भगवान के घर देर है, अंधेर नहीं। जी हाँ दोस्तों, भगवान अपने भक्तों की मदद जरूर करते हैं, भले वह अपना रूप में न आए, लेकिन दोस्तों रूप बदलकर किसी संकेत के द्वारा उनके ऐसे मदद करते हैं, उनके जीवन काल में ऐसे चमत्कार करते हैं कि दोस्तों उनका जीवन ही बदल जाता है। जी हाँ दोस्तों, और अब आप सभी के जीवन काल में जो ग्रहों की स्थिति बनने वाली है, जो ग्रहों में गोचर होने वाले हैं, आपको बहुत ही बड़ा धन देने वाले ग्रह हैं। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि माँ लक्ष्मी आपको ऐसे संकेत देने वाले हैं, ऐसे खुशखबरियां देने वाले हैं जो कि दोस्तों आपको करोड़ों के मालिक बनने से अब कोई नहीं रोक सकता। जी हाँ दोस्तों, अगर आप इनकी पहचान कर लेंगे तो दोस्तों यकीन मानिए यह आपके पूरा जीवन ही बदल कर रख देगा। जी हाँ दोस्तों, साथ ही साथ दोस्तों आपको अपने जीवन काल में कौन सी सावधानियां रखनी है ताकि दोस्तों फिर से यह समय आपके जीवन काल में न आए। जी हाँ दोस्तों, इनके लिए दोस्तों बहुत ही अच्छे उपाय हैं जिनसे दोस्तों माँ लक्ष्मी आपसे बहुत ही ज़्यादा प्रसन्न होंगे और धन की कमी आपके जीवन काल पर कभी भी नहीं होगी। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक देखिएगा, क्योंकि दोस्तों इनमें आप सभी महत्वपूर्ण जानकारी को भी जानेंगे कि ऐसे में आपको कौन से कार्य आपके लिए भाग्यशाली होंगे और किन किन क्षेत्रों में आपको कार्य करने से लाभ की प्राप्ति होगी और माँ लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में प्रत्येक क्षेत्र में क्या-क्या सुधार होंगे। तो दोस्तों अंत तक देखिएगा। उससे पहले दोस्तों जो व्यक्ति वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय माँ लक्ष्मी लिखेंगे, दोस्तों माँ लक्ष्मी जी के आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त होगा। तो दोस्तों जरूर लिखिएगा। और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट कर लें। तो आइए दोस्तों बात करते हैं, शुरुआत करते हैं श्री कृष्ण जी के एक अच्छे ज्ञान से, एक अच्छे विचार से, जो कि दोस्तों आपको इन दिनों में एक इच्छा शक्ति जागृत होगी। कि एक राजा था, वह जब भी मंदिर जाता तो दो भिखारी उसके दाएं और बाएं बैठा करते थे। दाएं तरफ वाला कहता है, हे ईश्वर, तूने राजा को बहुत कुछ दिया है, मुझे भी कुछ दे दे। तो बाएं तरफ वाला कहता है, ए राजा, ईश्वर ने तुझे बहुत कुछ दिया है, मुझे भी कुछ दे दे।
दाईं तरफ वाला भिखारी बाईं तरफ वाले से कहता है, ईश्वर से मांग, वह सबकी सुनने वाला है। बाईं तरफ वाला जवाब देता है, चुप कर मूर्ख। तब एक दिन राजा ने अपने मंत्री को बुलाया और कहा कि मंदिर में दाईं तरफ जो भिखारी बैठता है वह हमेशा ईश्वर से मांगता है, तो अवश्य ईश्वर उसकी सुनेगा, लेकिन जो बाईं तरफ बैठता है वह हमेशा मुझसे ही मांग करते रहता है। तो तुम ऐसा करो कि एक बड़े से बर्तन में खीर भरकर उसमें स्वर्ण की मुद्रा डाल दो और वह उसको दे आओ। मंत्री ने ऐसा ही किया। अब वह भिखारी मजे से खीर खाते खाते दूसरे भिखारी को चिढ़ाता हुआ बोला, हूँ, बड़ा आया ईश्वर देगा, यह देख राजा से मांगा मिल गया ना। खाते खाते जब इसका पेट भर गया तो उसने बची हुई खीर का बर्तन उस दूसरे भिखारी को दे दिया और कहा, ले पकड़, तू भी खा ले मूर्ख। अगले दिन जब राजा आया तो देखा कि बाईं तरफ वाला भिखारी आज भी वैसे ही वैसा बैठा है, लेकिन दाएं तरफ वाला गायब है। राजा ने चौंक कर उससे पूछा, क्या तुझे खीर से भरा बर्तन नहीं मिला? भिखारी बोला, जी मिला था राजा जी, क्या स्वादिष्ट खीर थी, मैंने खूब पेट भरकर खाई। राजा बोला, फिर क्या हुआ? भिखारी ने जवाब दिया, फिर जब मेरे पेट भर गया तो वह जो दूसरा भिखारी वहां बैठता है, मैंने उसको देखकर कहा, मूर्ख हमेशा कहता रहता है ईश्वर देगा ईश्वर देगा, ले खा ले। राजा मुस्कुराकर बोला, अवश्य ईश्वर ने इसे दे ही दिया। जी हाँ दोस्तों, अगर आप हमारे इन बातों से सहमत हैं, श्री कृष्ण जी के अच्छे ज्ञान से सहमत हैं, तो दोस्तों वीडियो को एक प्यारा सा लाइक अवश्य कर दें और इनके लिए लिख दें जय श्री कृष्ण, राधे राधे। तो आइए दोस्तों, इसी के साथ बात करते हैं कि माँ लक्ष्मी आपके जीवन काल में क्या-क्या चमत्कार करने वाले हैं, आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में, स्वस्थ बिजनेस व्यापार में क्या-क्या खुशखबरियां देने वाले हैं। और दोस्तों वीडियो के अंत में हम आपको वह उपाय बताने वाले हैं जो कि दोस्तों आप मात्र एक बार कर लेंगे तो दोस्तों आपका जीवन ही बदल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों गृह स्थिति बहुत ही सकारात्मक रहेगी। व्यक्तिगत कार्यों से संबंधित लिया गया कोई महत्वपूर्ण फैसला बहुत ही बेहतर साबित होगा। किसी संबंधी के आगमन से परिवार में खुशी भरा माहौल रहेगा तथा किसी समस्या का भी समाधान मिलेगा। गृह गोचर आपके पक्ष में है, परंतु कोई भी लक्ष्य हासिल करने के लिए गतिविधियों में सलीका रखना भी बहुत ही जरूरी है। हालांकि घर से संबंधित जिम्मेदारियों को आप बहुत ही संजीदगी और गंभीरता से निभाएंगे। फोन अथवा मेल के माध्यम से कोई खास समाचार मिल सकता है। तो माँ लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपका समय में सकारात्मक बदलाव आ रहा है। पिछले कुछ समय से चल रही समस्या में आज कुछ सुधार महसूस होगा और आप भरपूर एनर्जी महसूस करेंगे। परिवार से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण फैसले लेने पड़ सकते हैं, परंतु यह फैसले बहुत ही सकारात्मक ही रहेंगे।
पहले दिन की शुरुआत बहुत ही सुखद घटना से होगी। गिले शिकवे दूर होंगे। रुका हुआ या उधार दिया हुआ पैसा वापस मिल जाने से बहुत ही राहत मिलेगी। युवाओं को किसी खास कार्य के प्रति किए गए प्रयासों में सफलता मिलने के योग बन रहे हैं। स्थिति में बहुत ही संतोषजनक रहेगी। सुकून पाने के लिए दिनचर्या में भी कुछ परिवर्तन लाएंगे। इससे व्यक्तित्व में भी निखार आएगा। खासतौर पर महिलाओं को अपनी योग्यता और कार्य क्षमता द्वारा कोई महत्वपूर्ण उपलब्धि हासिल हो सकती है। तो आपका समय बहुत ही सकारात्मक है। परिवारजनों के साथ कुछ समय व्यतीत करके आप खुद को तरोताजा महसूस करेंगे। आपकी योग्यता और काबिलियत की भी लोग तारीफ करेंगे। इनके साथ साथ दोस्तों, आपको इन दिनों में कुछ सावधानियां भी देखकर चलनी होगी। किसी अनजान व्यक्ति से आपको कोई धोखा भी मिल सकता है, इसलिए किसी पर भी आंख मूंद कर विश्वास न करें। धैर्य और संयम के साथ काम लें, जल्दबाजी से काम बिगड़ सकते हैं। अतिरिक्त काम की व्यवस्था बनी रहेगी। किसी भी यात्रा को इस वक्त स्थगित ही रखना उचित है। बिजनेस बढ़ाने के लिए नई योजना बनेगी जो कि सार्थक रहेगी, लेकिन फैसले खुद ही लें। जोखिम भरे कामों में समय और पैसा न लगाएं, नुकसान होने की आशंका है। ध्यान रखें कि कहीं भी बातचीत करते समय गलत शब्दों का प्रयोग ना करें और ना ही कोई निर्णय लेने में जल्दबाजी करें, वरना इससे संबंधों में खटास आ सकती है। दोस्तों, बिजनेस में नए काम की शुरुआत फायदेमंद रहेगी। सोच विचार करने से ज़्यादा समय न लगाएं। व्यावसायिक गतिविधियों में सभी निर्णय स्वयं ही लेने का प्रयास करें। दूसरों की सलाह गलत हो सकती है। काफी समय से अटके हुए कार्य पूर्ण करने का उचित समय है। अपने व्यवसाय में नया प्रयोग करना लाभदायक रहेगा। नौकरी में उन्नति के आसार हैं। अभी दोस्तों ध्यान रखें कि ज़्यादा पाने के चक्कर में अपना नुकसान भी कर सकते हैं, इसलिए शांत रहकर और सहज तरीके से अपने कार्य को पूरा करते रहें। आपकी व्यवसायिक योजना सफल रहेगी। अपने दृढ़ इच्छा शक्ति से काम शानदार तरीके से पूरा करेंगे। किसी भी तरह की डील करने से पहले उसे जुड़ी उचित जानकारी जरूर ले लें। वहीं दोस्तों, आपके लव लाइफ के बारे में बात करें तो पति पत्नी के बीच उचित सामंजस्य रहेगा, जिससे आत्मविश्वास और आत्मबल में वृद्धि होगी। दोस्तों, पति पत्नी आपसी सामंजस्य से घर की व्यवस्था मधुर बनाकर रखेंगे। प्रेम संबंधों में भी नजदीकी आएगी। दोस्तों, आपके स्वास्थ्य के बारे में बात करें तो मौसम का असर आपके स्वास्थ्य पर हो सकता है। इस समय अपना इम्यून सिस्टम स्ट्रांग बनाने के लिए उचित आहार लें। वर्तमान नकारात्मक वातावरण की वजह से सावधानी रखना उचित रहेगा। आयुर्वेदिक चीज़ों का अधिक से अधिक सेवन करें। दोस्तों, मैं बात करता आपके उपाय के बारे में। दोस्तों, हर शुक्रवार के दिन मंदिर में जाकर माँ लक्ष्मी और भगवान विष्णु को लाल रंग का फूल अर्पित करें और प्रतिदिन सुबह उठकर स्नान आदि करके तांबे के लोटे से तुलसी को जल अर्पित करें और तुलसी के पत्ते को लोटे में डालकर पूजा करें। अब इस जल को घर के प्रत्येक स्थान पर छिड़कें। इससे दोस्तों आपके घर में सुख समृद्धि और धन की बरसात होगी। दोस्तों, आप बात करते हैं आपका लकी रंग और लकी अंक क्या है। दोस्तों, आपका लकी रंग गुलाबी है और लकी अंक पाँच है। दोस्तों, भगवान माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।